लक्री कौर्म, ये जो कौर्म है वो हमारे प्रणे डिली से बिलों करती है और ये मुगलै कुषीνε में आती है इसको ब्नाए को तरीकला है लिए हमारे पास एंपास है चिकन 400 g, हमार पास है हल्दी पावडर, धनिया पावडर, लाल मिर्षी पावडर, नमक जीज़र गालिक पेष्ट, हमने लिया है केवडा वाटर, दही फेटी वी और देसी गी इसके अलबा हमार पास ब्राउन ओनियन है जिसे हम लास्ट में क्रस्ट करके डालेंगे इस में हम कोर् आप सेम इस रेस्पी को फोलो कर सकते हैं आप साही जीरा बड़ी इलाइची दाल चीनी इलाइची थोड़ी सी जैफाल जैत्री और तेजपत्ता को हलका सा पैन में ब्रॉल करके और इसे ब्लैंड कर ले मिक्सी में तो पाउडर इस तरह के तियार हो जाएगा चिकन कुर्मा क हम हांडी में डालेंगे इसके बाद दालेंगे द्रही , 400 g मीट में 2-500 g डाल सकते हैं आप को जीतना गरेवी चाहिए आप उतने डालें हमने डाला करीब 300 g इसके अलाबा हम डालेंगे नमक southeast शाद कई लाल मिर्ची पाउडर हमने डाला है करीब 1.5 टीस्पून, हल्दी पाउडर हमने डाला है हाफ टीस्पून, धन्या का पाउडर हम डालेंगे 2 टीस्पून, जिंजर गालिक पेष्ट हम डालेंगे 3 टेबल स्पून, इसके अलावा जो हमारे पास मसाले थे, तेजपत्ते, सही जीरे यह सारा हम इसे मिक्स करेंगे और हम ढoga डालेंगे इसमें देसी घी करीब 3 टेबल स्पुन उसे हम डालेंगे 3 tsp साथ कि असलेंगे मिक्स करने के बाद ev इसे सीदे न्यार आलवा करके डॉल ने एनने के बात आने के बाद तक काएंगे भॉल टावस्ति शाएब बोईलिंग आना चालू हो गया है अब हम इसमें करीब एक कप पानी एड़ करेंगे ताकि चिकन सही से पक जाए तो करीब 30 मिनिट हो चुका है हमारा चिकन कुर्मा चिकन अल्मोस कुक हो चुकी है अब हम इसमें एड़ करेंगे फ्राइड ओनियन जो तीन मीडियम सेज के ओनियन को हमने फ्राइब किया है और फ्राइब करके क्रस्ट कर लिया था थो इस ओनियन को आदै करेंगे हर गर ए करीब 50 ml के इस्तेमाल से तुरह साइनिंग हैगी हम इसने 50 ml केवडा वाटर यूस करेंगे चिकन कुर्मा को सफ्रेंगे चिकन कुर्मा को हम सफ्रेंगे तो गार्निश करेंगे अलमंद्स और अलमंद्स स्लाइस से और हम डालेंग इसमें थोड़ा सा जींजर जूलियन और मिंट के बदते है तो दिल्ली स्टाइल चिकन कॉर्मा रेडी है थेंक्स पर वाचिंग शेफ अरून थेंक्यो